हम सभी जानते हैं कि नौकरी, जिम्मेदारियों और रोजमर्रा के कामों से अपने लिए खोड़ा सा समय निकालना चुनौती पूर हो सकता है। आपको पाइलट से पूछें, आज का मेरा शेडिूल बहतर करो। मैं सुबह 6 बजे उठता हूँ और सुबह 8 बजे डेंटिस्ट से अपॉइंटमेंट है, जो मेरे ओफिस से 10 मिनिक की दूरी पर है। मैं सुबह 9 से शाम 5 बजे तक काम करता हूँ और आदे जाने में 30 मिनिक लगते हैं। मैं एक घंटा व्यायां करता हूँ, एक पेज का सापताहिक न्यूज लेटर लिखकर भेजता हूँ और परिवार के लिए किराना खरीदना होता है, साथ ही 30 मिनिक सेल्फ कैपर भी खर्च करता हूँ। इन कामों का सबसे अच्छा क्रम क्या है? कुपाइलट तब एक व्यक्तिगत शेडियूर सुझाएगा और पक्का करेगा कि आपका दिन फल्दाई और संतुलित हो। आपके इन कामों को कुपाइलट प्रभावी रूप से व्यवस्तित कर सकता है। आप पूछें, मेरा आज का शेडियूल व्यवस्तित करूँ। मैं सुबह 6 बजे उठता हूँ और 9 बजे मीटिंग करता हूँ। मुझे दोपहर एक बजे तक एक प्रोजेक्ट आफर पूरा करके रिपोर्ट रिव्यू करना है। सुबह 10 बजे से एक घंटे के दो ट्रेनिंग सेशन देने हैं और दोपहर 2 बजे एक क्लाइंग से बात करनी है। मैं दोपहर 12 बजे लंच ब्रेक लेता हूँ और 30 मिनट आने जाने में लगते हैं। इन कामों का क्या क्रम होना चाहिए। कोपाइलट एक कुशल वर्कफ्लो का सुझाव देगा जिससे आप जिम्मेदारियों को आसानी से पूरा कर सकते हैं। ये मैसेज और एमेल जाफ्ट करने में भी मदद कर सकता है। आप कोपाइलट से पूछें, मुझे इस शुक्रवाज शाम 5 बजे तक हमारे प्रोजेक्ट के लिए टीन एडिट वाले काम सौंपने हैं। क्या तुम एक ऐसा मैसेज लिखने में मेरी मदद कर सकते हो जो पेशेवर होने के साथ-साथ दोस्ताना भी हो। कोपाइलट की मदद से आप एक ऐसा मैसेज भेज सकते हैं जो पेशेवर और अपनेपन का सही मिश्रण होगा। ये समय की बज़ट करता है और आपकी टीम को ट्रैक पर और लूप में रखता है। अगला है प्लानिंग चाहे कोई वर्प प्रोजेक्ट हो या व्यक्तिगत लक्षय, प्लानिंग जरूरी है। देखे, इकोपाइलट कैसे इसमें मदद कर सकता है। मैं एक ऐसा मोबाइल आप बनाने के प्रोजेक्ट का नित्रित्व कर रहा हूँ, जिसमें यूजर अथेंटिकेशन, पेमिन इंडिग्रेशन और रियल टाइम नोटिफिकेशन जैसी सुविधाएं शामिल है। हमारे पास पांच जिवेलपर्स हैं, 80,000 डॉलर का बजट है और 13 जुलाई अंतिम तारीक है। अगर हम 4 जनवरी को प्रोजेक्ट शुरू करते हैं, तो क्या तुम हर चरंग के लिए माइलस्टोन और विसोस आवंटन के साथ प्रोजेक्ट प्लांग की रूपरेखा दे सकते हो। फिर कोपाइलट आपको प्रोजेक्ट की रूपरेखा देगा जिससे आपको बजट के अंदर रहने में मदद मिलेगी। आप आगे भी सवाल ऊच सकते हैं, जैसे क्या ये बजट इस प्रोजेक्ट के लिए काफी है या क्या इस प्रोजेक्ट को दी गई समय सीमा इसके लि दे सकता है, जैसे साफ सफाई रखने और काम की सूची को ज्यादा प्रभावी धंग से मैनेज करने में सहायता, बस पूछें, कोपाइलट मेरा घर अव्यवस्तित है और मेरे कामों की सूची बहुत लंबी है, क्या तुम कुछ सुझाव दे सकते हो जिससे मैं जल्दी से घर व्यवस्तित करके अपना काम कर सकूँ, आपको सफाई के बारे में व्यावारिक सला और कामों की प्रात्मिक्ता के लिए सुझाव मिलेंगे, अगर आप एक सेल्स मैनेजर है और क्लाइंट मीटिंग की पैयारी कर रही हैं, तो कोपाइलट नोट्स बनाने में आपकी करता सकते हो, कोपाइलट नोट्स ब्यवस्तित करने में गाइड करेगा ताकि आप मीटिंग को सफल बनाने और समय बचाने पर ध्यान लगा सके, कोपाइलट को आप अपना पोस्नल टाइम मैनेजर जैसा माने, जो आपके दिन को व्यवस्तित करने, गात्मिक्ता तै करने और खुश रखने वाली चीजों के लिए समय निकालने में आपकी मदद करता है। चाहे एक नई किताब शुरू करना हो, बाहर घूमना हो, या बस आराम करना और खुश रहना हो, आप अपने रोजाना के शेडूल को व्यवस्तित बनाए रखने के लिए कोपाइलट पर भ खरोसा कर सकते हैं, ताकि मनपसंद काम के लिए समय निकाल सके।